तो दोस्त कैसे हो यार? होप सब बढ़िया होंगे। आज करने वाले हम लेक्चर नंबर 52 और लेक्चर 52 में ऑलरेडी आपको पता चल गया होगा यार, हम पढ़ने वाले हैं React, मतलब React की स्टार्टिंग करने वाले हैं ना, होता है ना स्टार्टिंग पॉइंट, वो हमारा लेक्चर नंबर 52 बनने वाला है, जिससे हम कर रहे हैं React की स्टार्टिंग। सही है, धीरे धीरे करके काफ़ी सारे प्रोजेक्ट करेंगे, काफ़ी सारे लेक्चर होंगे, लेकिन लेक्चर नंबर 52 से हम पढ़ने वाले हैं React. सही है दोस्तों। और अभी तक की क्या हिस्ट्री रही है, अभी तक हमने एच टी एम एल पढ़ ली है, बहुत अच्छी बात है जी। देन हमने सी एस एस पढ़ ली है, बहुत अच्छी बात है। फिर H T M L C S S को मिला के हमने ढेर सारे प्रोजेक्ट बना लिए, ठीक है जी। आगे बताओ, आगे क्या बताएं, आगे हमने एकदम अच्छे से सी एस एस कवर की थी, यानी थोड़ी उल्टी सीधी ऐसी करके ना, सारी मीडिया क्वेरी और फ्लैक्स ग्रिड सारी चीज़ें हमने अच्छे से कवर की थी और सबका कहीं ना कहीं यूज़ भी किया है। सही है जी, सही है जी। टेलविंड पढ़ी फिर हमने, अच्छा ठीक है टेलविंड पढ़ी। देन हमने JavaScript पढ़ी है ना, टेलविंड के साथ भी हमने प्रोजेक्ट बनाए थे दो तीन। फिर हमने JavaScript पढ़ी, JavaScript के अंदर भी हमने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट बनाए है ना, एसिंक्रोनस JavaScript क्या होती है, है ना, और काफ़ी सारे एडवांस एडवांस टॉपिक देखे हैं। तो होप सो आपने वो सारी चीज़ें देख ली होंगी। अब फाइनली आते हैं हम React पे, ठीक है। अभी फाइनली तो बहुत बाद में होगा ना, जब हम बैकएंड वगैरह सीखेंगे, लेकिन अब फ्रंट एंड की बात कर रहे हैं तो फ्रंट एंड में फाइनली हम पहुंचे हैं React पे ना। React क्या है, क्यों है, <laughs> क्या जरूरत आ गई React की, है ना, क्या होता है, क्यों होता है, सारी चीज़ें अच्छे से देखेंगे डिटेल में। और आगे भी हम काफ़ी सारी चीज़ें डिटेल में करेंगे और काफ़ी सारे प्रोजेक्ट करेंगे डिटेल में एकदम अच्छे से, एंड टू एंड मज़ेदार सारी चीज़ें हम उसमें समझ रहे होंगे। तो अगर आप इसी पे एकदम टाइटल और वो देख के आए हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ आपको अच्छे से प्रीवियस जो जो मैंने अभी चीज़ बताई है वो सारी चीज़ें आती हैं ना, JavaScript अच्छे से आती है, डोम क्या होता है, वो सारी चीज़ें आपको पता है कि हाँ सारी चीज़ें मुझे पता है भाई साहब, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। अगर आप डायरेक्ट React पे आए हो, समझ लो कि React में मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जहाँ एक जिसको JavaScript आती है ना उसको 10 दिन लगेंगे तो तुम्हें 30 से 40 दिन लग सकते हैं समझने में, सच बता रहा हूँ मैं ना, क्योंकि तुमने ना अपना वो जो बेस होता है उसको मजबूत नहीं किया, तो तुम उसकी मजबूत बेस नहीं किया तो उसके ऊपर तुम कुछ चीज़ करना चाह रहे हो ना, तो तुम गिरोगे भी। फिर तुम अब जब गिरोगे तो फिर तुम पढ़ोगे चीज़ों के बारे में, यार ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये क्या होता है, तो फिर तुम्हारा बेस वहाँ से मजबूत होगा। तो अगर तुमने पहले अपना बेस एकदम अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर रखा है, तुम्हें JavaScript पता है सारी चीज़ें, अब तुम्हें एकदम बस React समझा दो ना, कुछ नहीं है यार React है ना, मैं बताऊंगा कुछ नहीं है, बहुत मतलब सिंटैक्स ही है, अगर तुमने सिंटैक्स देख लिया उसका सारी चीज़ें आ जाएंगी तुम्हें ना, क्यों React क्या, सारी चीज़ें अच्छे से बताऊंगा, रुक जाओ अभी, सही है। तो ये तो था अभी तक का क्या तुम्हें आना चाहिए क्या कैसे। अब धीरे धीरे हम बढ़ रहे हैं React में, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी है ना। जैसे कि एक दो तीन चीज़ होती हैं, क्रिएट, क्रिएट React ऐप और बंडलर्स होते हैं ना दो तीन, उनको अभी हम कुछ नहीं हाथ लगाएँगे ना, बहुत बेसिक से जाएँगे, हर चीज़ एकदम बेसिक में देखेंगे, डेप्थ मतलब एकदम डेप्थ में जाएँगी चीज़ें कि हाँ कैसे कैसे क्या हो रहा है। जो हमारा इसके बाद 53 लेक्चर होगा ना, लेक्चर नंबर 53, उसमें हम वो सारी चीज़ का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो दो लेक्चर जो हमारे लगेंगे ना वो थोड़ा बेसिक ही समझने में लगेंगे, जिससे कि आगे जाके तुम्हें दिक्कत ना हो ना। पूरा सेकंड लेक्चर में हम कंट्रोल फ्लो मतलब सेकंड लेक्चर इन the sense 53 lecture में ना, लेक्चर नंबर 53 में कंट्रोल फ्लो कैसे कैसे तुम्हारा सारी चीज़ें हो रही है ना, कैसे तुम्हारा कंट्रोल जा रहा है, वो सारी चीज़ें हम अच्छे से देखने वाले हैं। फिर लेक्चर नंबर 53 4 से चीज़ें हम करेंगे डेवलप कि हाँ क्या क्या कैसे कैसे हो रहा है, तो मतलब मज़ा आने वाला है, ठीक है। थोड़ा टाइम लगेगा, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन ये ना तुमने अगर अच्छे से सीख लिया तो एक ही बार है लर्निंग, फिर तुम सीधा क्या करोगे, तुम्हें सारी चीज़ें पता होंगी ना, तुम्हें फिर इफ एंड बट नहीं आएगी, तुम्हें सारी चीज़ें पता होंगी, सारी चीज़ें बस तुम्हें बताओ, तुम क्रिएट कर दोगे चीज़ें, है ना। तो वो सारी चीज़ें होंगी, तो तुम्हें थोड़ा ना बेस अपना शार्प करना पड़ेगा। बेस कहाँ से शार्प होगा, अच्छे से देखो लेक्चर, है ना, और कीबोर्ड है तुम्हारे पास, ठीक है, उसको बजाओ अच्छे से, सारी चीज़ तुम्हारे पास है, लैपटॉप होगा मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ, ठीक है, बिना लैपटॉप के तुम आई नहीं होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता कि भाई सब लैपटॉप नहीं है, मैं React करूँगा कहाँ पे, फ़ोन पे, ऐसा नहीं होता है ना। तो सब कुछ है तुम्हारे पास, तो फिर ठंडे क्यों बैठो, एकदम गर्म हो, काम वाम करो, मज़ेदार एकदम, सही है दोस्त, ठीक है जी। तो हम क्या करने वाले हैं, हम React करने वाले हैं, सही है जी, स्टार्ट करते हैं जी, है ना। तो React, तो दो सबसे बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्हाट इज React, ठीक है, और why React. तो सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है, सबसे पहले तो यही अराइज होना चाहिए ना कि what is React and why React. React नहीं क्यों है, कि क्या है React, ये React तो वो होता है कि मैं किसी को देख कर React कर दूं, ये ये React क्या है, ठीक है जी, ठीक है जी। चलो जी, अब मैं तुम्हें थोड़ी सी कहानी सुनाता हूँ, कहानी नहीं बेसिकली है ना, रियलिटी है, मैं तुम्हें बताता हूँ। और देखो मैं अभी एक चीज़ें बताऊंगा, चलो अभी मैं बता देता हूँ, फिर तुम्हें एक चीज़ बताऊंगा कि जहाँ से तुम और ज़्यादा इसकी स्टोरी इन डेप्थ पढ़ सकते हो ना, तुम्हारे माइंड एकदम ऐसा होगा, ओ ऐसा था क्या, ठीक है जी, सही है। तो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ वाई, पहले why React फिर व्हाट इज React पाएंगे ना, पहले why React, ठीक है। तो यार हाँ ठीक है जी, तो हमारी कंपनी है, है ना, तुमने सुना भी होगा फेसबुक करके, जो कि मेटा है ना, ठीक है जी, अच्छे से पता है सारी चीज़ें। तो यार फेसबुक है ना 2013 से पहले है ना, जब React नहीं आई थी, 2013 में क्या आई, 2013 में React आई है हमारी, है ना, ठीक है। तो जब इनिशियल जब हमारा फेसबुक था, सब कुछ सही चल रहा है ना, कोई दिक्कत ऐसी वाली बात नहीं है, सही चल रहा है धीरे धीरे, सब कुछ ठीक है। लेकिन जैसे जैसे तुम्हारे यूज़र बढ़े, है ना, यूज़र बढ़े, अब जब यूज़र बढ़ेंगे तो यूज़र को, जब यूज़र बढ़ रहे हैं तो है ना, उनको डिफरेंट फंक्शनैलिटी भी प्रोवाइड करानी पड़ेगी। तो मतलब हमारी क्या बढ़ रही है, हमारी फंक्शनैलिटीज़ भी बढ़ रही है ना।
फंक्शनैलिटीज़ भी बढ़ रही हैं तुम्हारी, ठीक है। क्योंकि यार रिलेवेंट रहना है ना मार्केट में, तो तुम्हें सारी चीज़ें प्रोवाइड करानी पड़ेंगी ना, फंक्शनैलिटी बढ़नी है ना, यूज़र बढ़ रहे हैं तो फंक्शनैलिटी उनको देनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे जैसे फंक्शनैलिटी बढ़ी, यूज़र बढ़े, तो फेसबुक क्या हो रहा था, बल्कि हो रहा था, है ना। जो उसका कोड बेस था वो क्या हो रहा था, हैवी हो रहा था, ठीक है। ध्यान से सुनना, जब कोड बेस हैवी हो रहा था, ध्यान से सुनना, फंक्शनैलिटी बढ़ा रहे हो ना, उनके लिए कोड लिखो, कैसे तो फंक्शनैलिटी बना दी, ये लिख दिया कि यहाँ पे एक बटन ऐड करो, ऐसे थोड़ी होता है, उसके लिए कोड लिखना पड़ता है पूरा, है ना, अच्छे से। तो तुम्हारा जो कोड बेस था वो हैवी हो रहा था, ठीक है। जब हैवी हो रहा था तो ध्यान से देखो, सारी चीज़ें अच्छे तुम्हें समझ में आती जाएगी, है ना। ये तो अभी तुम्हारे पाँच मिनट या दस मिनट कहानी चलेगी और कुछ नहीं चलेगी, है ना। तो कोड बेस हैवी हो रहा था। अब जब कोड बेस हैवी हो रहा था तो उसको जो मेंटेन करना था, है ना, और अपडेट करना था, वो डिफ़िकल्ट होता जा रहा था, है ना। वो क्या हो रहा था, डिफ़िकल्ट हो रहा था। और जब कोड बेस हैवी होगा तो हमारे एरर भी आएंगे, है ना दोस्त, एरर भी आएंगे, कहीं ना कहीं कोड फटेगा भी हमारा, सारी चीज़ होंगी, तो मेंटेन एंड अपडेट डिफ़िकल्ट हो रहा था, ठीक है। ये सारी दिक्कत हमें आ रही थी उस टाइम पे, ठीक है। ठीक है, तुम्हारे यूज़र बढ़ रहे हैं, फंक्शनैलिटी बढ़ रही है, ठीक है, जो कोड बेस है तुम्हारा वो हैवी हो रहा है, क्योंकि यूज़र आ रहे हैं ना, उनको तुम्हें और ऑप्टिमाइज़ करने के लिए थोड़ा सा और अच्छा से कोड तुम्हें देखना पड़ेगा, सारी चीज़ जो कि हमारी मेंटेन में आती है ना, सारी चीज़ हमारी मेंटेन में आती है। फंक्शनैलिटी जब तुम इंक्लूड करोगे तो उसके लिए तुम्हें कोड लिखना पड़ेगा, और कोड जब लिखना पड़ेगा तो कोड बेस हैवी हो रहा है तुम्हारा, जिसमें कि एरर आने के ऑब्वियसली चांस आएंगे। जितना तुम ज़्यादा कोड लिखोगे उसमें उतने एरर आने के चांस ज़्यादा होंगे, सही है। मेंटेन फिर अपडेट, उसको ये सारी चीज़ें ना डिफिकल्ट हो रहा था धीरे धीरे, मतलब क्या हो रहा था, ये सारी चीज़ें हो रही थी। अब इससे क्या हो रहा था, इससे सब चीज़ होने से क्या हो रहा था, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ परफॉर्मेंस पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा था ना, परफॉर्मेंस पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा था कि यूज़र हमारा ना मस्त करके जो उसको परफॉर्मेंस मिल रही थी पहले, तब वो नहीं मिल पा रही है ना। बहुत मतलब हैवी हो गया, थोड़ा रिलोडिंग टाइम ज़्यादा हो रहा है ना, रेंडरिंग ज़्यादा टाइम में हो रही है, मतलब वो रिफ्रेश कर रहा है, ठीक है, पोस्ट देर देर में रिलोड हो रही है ना, वो लाइक कर रहा है तो फिर वो थोड़ा सा हैंग हो जा रहा है, तो वो सारी चीज़ें मतलब कोड बेस सारी चीज़ उससे हुई है, कोड बेस है ज़्यादा हुआ, ठीक है, मेंटेन करना उसको डिफिकल्ट हो गया, अपडेट, ये सारी चीज़ें दिक्कत आने लगी है ना, किसमें, फेसबुक में जो ऐप था उस समय तुम्हारा, ये सारी दिक्कत आने लगी और ये सारी चीज़ें हो रही थी। सही है जी, सही है जी, एक ही दिक्कत हो गई। अब एक दिक्कत क्या थी, ये हो गया हमारा कोड बेस हैवी हो गया, मेंटेन करना हो गया, तो फिर परफॉर्मेंस पे हमारा इंपैक्ट आ गया कि हाँ परफॉर्मेंस हमें वो नहीं दे पा रहे हैं जो पहले थी, तो वो चीज़ थी, है ना। और ये सारी चीज़ पता है क्यों, मैं बताता हूँ, अभी रुको मैं बताता हूँ, एक फीचर और बताऊँगा, है ना, एक चीज़ और बताता हूँ फिर उसके बाद। अब एक था डेटा सिंक की थोड़ी सी दिक्कत थी, है ना, डेटा सिंक, या फिर मैं बोलूँ तुम, तुमसे दो लेयर होती है हमारी, एक होती है डेटा लेयर और एक होती है तुम्हारी यूआई लेयर, ठीक है। अब डेटा लेयर और UI layer, data layer, what is this data layer?
जिसके ऊपर तुम्हारा डेटा है ना। यूआई लेयर क्या है, जो तुम्हें यूआई दिख रहा है ना, ये तुम्हें यूट्यूब देख पा रहे हो ना, या फिर गूगल पे आओगे, कोई भी वेबसाइट पे जाओगे ना, ध्यान से सुनना, गूगल पे आओगे या कोई भी वेबसाइट पे जाओगे तो तुम्हें यूआई मिलता है ना, जो जिससे तुम इंटरेक्ट कर पा रहे हो ना, ध्यान से सुनना, जिससे तुम इंटरेक्ट कर पा रहे हो। फॉर एग्जाम्पल बटन पे क्लिक किया, स्क्रॉल कर रहे हो ना, सेलेक्ट कर रहे हो, कॉपी जो समथिंग तुम कुछ टास्क कर रहे हो, वो सारी क्या है, वो यूआई लेयर पे कर रहे हो तुम, ठीक है। लेकिन जो यूआई पे डेटा आ रहा है, यूआई पे डेटा कैसा आ रहा है, जो वो इमेज आ रही है, है ना, वो कुछ लिखा हुआ आ रहा है, वो सारी कहाँ से आ रही है, वो डेटा लेयर से आ रही है। समझ में आई वो बात, समझ में आई कि नहीं आई दोस्त बात, ये बताओ, समझ में आई कि नहीं आई बात? ये जो तुम्हारा ये जो वीडियो दिख रही है कहाँ से आ रही है, डेटा लेयर पे से आ रही है, सही है, इतनी समझ में आती है। तो दो लेयर, यूआई लेयर जिससे तुम इंटरेक्ट कर पा रहे हो, यूआई डेटा लेयर जो कि डेटा प्रोवाइड करा रही है किसको, यूआई लेयर को, जिसके थ्रू तुम उस पर्टिकुलर डेटा से इंटरेक्ट कर पा रहे हो, ऐसा समझ लो। सही जी, समझ में आ गई बात। अब क्या हो रहा था, अब एक दिक्कत हो रही थी, अब वो दिक्कत क्या थी, वो दिक्कत ये थी कि ये हमारा फेसबुक है ना, फेसबुक है, और जब ये फेसबुक है तो जी बहुत सिंपल सी दिक्कत है, ये हमारा नोटिफिकेशन बार है ना, ये हमारा नोटिफिकेशन बार है। अब जब ये नोटिफिकेशन बार है दोस्त ध्यान से देखना, हाँ, एक मिनट रुको, wait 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 wait, हाँ हाँ, जो मेरा नोटिफिकेशन बार है, फॉर एग्जांपल किसी ने मेरी पोस्ट पर लाइक किया ना, या कोई किसी ने न्यू फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी, तो यहाँ पे कुछ भी आया, नोटिफिकेशन आया ना, किसी भी प्रकार का नोटिफिकेशन होता है, हो सकता है कोई सभी नोटिफिकेशन लाइक किया किसी ने, हमें फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी या एक्सेप्ट की, जो भी है, चार है हमारा नोटिफिकेशन, ध्यान से सुनना, हमारा नोटिफिकेशन है चार, चार नोटिफिकेशन है मेरे पास। अब जब दोस्त मेरे चार नोटिफिकेशन तुम्हारे पास आ गए, ठीक है, तुमने उस पर क्लिक किया, जो भी तुम्हारा नोटिफिकेशन वाला टैब होता है उस पर क्लिक किया, तुमने सारे नोटिफिकेशन रीड कर लिया कि अच्छा ये नोटिफिकेशन है, सारा काम हो गया तुम्हारा, लेकिन ये चीज़ नहीं हटती थी। ध्यान से सुनना, ये चीज़ नहीं हटती थी। मतलब क्या है दोस्त, ध्यान से सुनना, मतलब क्या है, डेटा आया, डेटा आया, फोर नोटिफिकेशन है, तुमने डेटा देखा, ठीक है, डेटा देखा, कहाँ पे देखा, यूआई लेयर पे डेटा देख लिया ना, कहाँ देखोगे डेटा, पीछे थोड़ी झाँक के थोड़ी देखोगे यूआई लेयर के, यूआई लेयर पे देखोगे डेटा, अच्छा ठीक है डेटा आ गया मेरा। अब जब डेटा आ गया, तुमने देख लिया, अच्छा ठीक है, समझ गया कि चार नोटिफिकेशन है, ऐसे ऐसे है ना, उस लड़की ने मेरी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली, उसने लात मार दी, मतलब समथिंग कुछ ऐसा आ गया, ठीक है। अब जब ये चीज़ आ गई, तुमने यूआई पे देख लिया, तो यूआई पे अपडेट भी तो होना चाहिए। अपडेट कैसे होना चाहिए, यहाँ पे ये हट जाए, है ना, नोटिफिकेशन हट जाए, खाली नोटिफिकेशन तुम्हारी बैल है। लेकिन क्या होता था, नोटिफिकेशन ये नहीं हटता था। ध्यान से सुनना, काफी टाइम क्या होता था, ये नोटिफिकेशन ये चीज़ नहीं हटती थी। ये चार है, तुमने रीड कर लिया, ठीक है, चार ही अगेन आ रहा है, मैंने भाई रीड कर लिया, सारी चीज़ कर ली, अगेन चार क्यों आ रहा है, एक तो ये दिक्कत थी। तो इसमें डेटा लेयर और यूआई लेयर का क्या कॉन्सेप्ट है, डेटा लेयर और यूआई लेयर दोस्त आपस में क्या नहीं होती थी, सिंक नहीं होती थी, समझ रहे हो, आपस में क्या नहीं होती थी, सिंक नहीं होती थी। मतलब सिंक मतलब अगर मैंने ये मेरी यूआई लेयर है, ये मेरी डेटा लेयर, अगर मैंने यूआई लेयर पे से चीजें रीड कर ली है तो वो इस पे भी अपडेट हो जानी चाहिए। इस पे अपडेट कैसे होगी, ये अपडेट जीरो पे हो जाना चाहिए, हट जाना चाहिए।
है ना, मतलब मैंने डेटा लेयर पे से रीड कर ली तो यूआई लेयर अपडेट हो जाए, यूआई लेयर ये चार है, यहाँ पे ज़ीरो आ जाए, समझ, यूआई लेयर को अपडेट करना है, तो दोनों आपस में क्या नहीं होती थी, सिंक नहीं होती थी। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है बात, ये बताओ दोस्त। ये डेटा लेयर और यूआई लेयर आपस में सिंक नहीं होती थी। मैंने डेटा रीड कर लिया लेकिन जो तुम्हारी यूआई लेयर है वो अपडेट नहीं हुई, वहाँ पे अगेन चार ही लिखा है। ये सबसे मेजर प्रॉब्लम थी, समझ रहे हो दोस्त, ये सबसे मेजर प्रॉब्लम थी कि वहाँ पे सिर्फ तुम्हारा चार ही लिख के आ रहा है, तुम्हारी यूआई लेयर तो अपडेट ही नहीं हुई, उस पर चार ही आ रहा है, जबकि क्या आना चाहिए था वहाँ पे कुछ लिख के नहीं आना चाहिए था, बस सिर्फ हमारी घंटी आनी चाहिए थी, है ना, बेल आइकन आना चाहिए था बस, ठीक है। तो यहाँ पे एक तुमने ये समझी डेटा लेयर और ये सिंक नहीं होती थी, है ना। तो ये तुमने कुछ प्रॉब्लम्स देखी फेसबुक में क्या फेस कर रहा था उस समय, ठीक है, ये चीज़ें थी, ठीक है। अब मैं तुम्हें एक चीज़ और बताता हूँ। अब जब वो पहले हमारा ये हमारे React ऐप है, फेसबुक है ना, React बोल रहा हूँ, फेसबुक है, ठीक है। अब ये हमारा किस पे बना हुआ था, ध्यान से सुनना दोस्त, अरे भाई हाँ ठीक है, ये मेरा इंपेरेटिव अप्रोच पे बना हुआ था, ठीक है। अब हमारे पास दो चीज़ होती है ना दोस्त, दो चीज़ होती है निशांत भाई, दो चीज़ कौन कौन सी होती है, एक होती है हमारे पास इंपेरेटिव अप्रोच, ठीक है, एक होती है हमारे पास, स्पेलिंग देख लेना दोस्त अपने आप, है ना। तो मेरे पास ये दो चीज़ होती है दोस्त, है ना, मेरे पास ये दो चीज़ होती है, इंपेरेटिव अप्रोच और डिक्लेरेटिव अप्रोच, ठीक है। अब पहले हम समझ रहे हैं इंपेरेटिव अप्रोच क्या होती है ना। तुम्हारे लिए एक क्वेश्चन है ना दोस्त, ये थोड़ी मैं सारी चीज़ बता दूंगा ना कि आओ बेटा आओ इधर आओ, आ करो मैं खिलाऊं तुम्हें चम्मच से, नहीं, तुम्हें थोड़ा सा ना अपने आप भी थोड़ी क्या करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी कि हाँ यार मेरे अंदर क्यूरियोसिटी है वो तुम्हें दिखानी पड़ेगी, है ना। तभी तो तुम्हें देखो ये थोड़ी कि सारी चीज़ मुझे मिल गई मैं कर लूंगा, नहीं यार, तुम्हें अपनी तरफ से क्या करनी पड़ेगी, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। और वो मेहनत क्या होगी कि मैंने यहाँ पे तुम्हें थोड़ा सा बताऊंगा, नहीं ये पूरा अच्छे से समझाऊंगा टॉपिक क्या होता है ये होता है, नहीं, तुम्हें सिंपल सा गूगल पे लिखना है imperative approach versus declarative approach, तुम्हें आ जाएगा। लेकिन जो तुम्हारा काम है इसका वो अभी बन जाएगा, उतना मैं बता दूंगा। लेकिन अगर तुम्हें थोड़ी सी क्यूरियोसिटी है, तुम्हें इन डेप्थ जानना है चीज़ों को, तो एक बार सर्च कर लेना, ठीक है, ये चीज़ है। तो इंपेरेटिव अप्रोच क्या होती है, इसमें क्या होता है, इसमें ना तुम किसी भी पर्टिकुलर चीज़ का हाउ निकालते हो। अब ये क्या बोल दिया मैंने, बेसिकली मैंने ये बोला कि तुम्हें कोई भी चीज़ करनी है तो हाउ है ना, how you do that something, ऐसा कुछ कि तुम्हें कोई फीचर को इंप्लीमेंट करना है, ध्यान सुनना, तुम्हें कोई फीचर को इंप्लीमेंट करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे add button something new post, जो कि ऑलरेडी होगा बट मैं कर रहा हूँ ना, ये है ना, तो तुमने देखा है ये मुझे बटन ऐड करना है न्यू पोस्ट वाला, ध्यान से सुना तो समझ में आ जाएंगी बात। तो इंपेरेटिव में क्या होता है, हाउ, हाउ है ना, हाउ, हाउ का मतलब क्या होता है कि इसमें तुम जब जैसी हाउ आ जाता है तो सारी चीज़ तुम्हारे दिमाग में चलने लगती है कि मैं इसको कैसे करूंगा, ये चीज़ कैसे करूंगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल मैं इसको अगर जेएस से करूं, जो कि प्रीवियसली ये जो दो हज़ार तेरह से पहले की बात है, ये जेएस पे, ठीक है, जेएस जिसमें कि हम इंपेरेटिव अप्रोच यूज कर रहे हैं, जिसमें हाउ, हाउ का मतलब क्या, इसमें तुम डिटेल में कर रहे हो सारी चीज़ें, है ना। हाउ लिख देता हूँ, डिटेल में कर रहे हो सारी चीज़ें। डिटेल में कैसे कर रहे हो सारी चीज़ें? तुम्हें यहाँ पे एक डिव है ना, डिव के अंदर ये बटन लगाना है, तो तुम क्या करोगे, डिव को सेलेक्ट करोगे, है ना, आईडी से। आईडी सेलेक्ट किया, पहली लाइन ये होगी। दूसरी लाइन में क्या करोगे दोस्त, तुम एक न्यू एलिमेंट क्रिएट करोगे ना, एच वन करके, एच वन क्रिएट किया, ठीक है, डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट करके, डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट करके, तीसरी लाइन में क्या करोगे, इस एच वन के अंदर क्या डालोगे, ये न्यू पोस्ट डालोगे, है ना, टेक्स्ट डाल लो, डाला। चौथे स्टेप में इस डिव के अंदर तुम ये चीज़ अपेंड कर दोगे ना, अपेंड कर दोगे या इनर एचटीएमएल जो भी तुम्हें करना होगा वो कर दोगे। ये चार लाइनें ही तुम यूज कर रहे हो किसको करने के लिए, इसको करने के लिए। समझ में आई कि नहीं आई बात? तो ये जो मैंने लिखी थी, कोड बेस तुम्हारा हैवी हो रहा है, समझ में आया कि नहीं आया दोस्त? ये तुम्हें कोड हैवी हो रहा है। इंपेरेटिव अप्रोच का मतलब तुम्हें समझ में आ गया। इंपेरेटिव अप्रोच में क्या कर रहे हो तुम, हाउ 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 हाउ, है ना, हाउ निकालो यहाँ पे। बेसिकली तुम क्या, सॉरी, बेसिकली तुम कैसे कर सकते हो उस चीज को, है ना, कैसे करोगे, है ना, वही वाली चीज है। तुम थोड़ा सा ना मैं बोल रहा हूँ इंपेरेटिव और डिक्लेरेटिव सर्च करना, तुम्हें समझ में आएगी। तुम्हें दो तीन लाइन पढ़ोगे समझ में आ जाएगी, और तुम्हें समझने की भी जरूरत नहीं है, अगर तुम्हें ध्यान से देख रहे हो या फिर उसको दो मिनट या पाँच मिनट पीछे करके देख लोगे तो भी समझ में आ जाएगी। हाउ, जैसे कि तुमने देखा यहाँ पे मुझे बटन बनाने है, सारी चीज़ें बनानी है। अच्छा डिव मैंने सेलेक्ट की, उसके अंदर एच वन डाला, फिर ये न्यू पोस्ट और ये सारी चीज़ करी मैंने, तो तुम्हें होप तो समझ में आ रहा होगा, है ना, कि how you implement that particular thing. समझ में आया कि नहीं आया दोस्त? सही है, ये होगी इंपेरेटिव अप्रोच। लेकिन जो मेरी React है दोस्त, जो मेरी लिख ही लेते हैं भाई, जो मेरी React है वो क्या है, वो डिक्लेरेटिव अप्रोच है। डिक्लेरेटिव अप्रोच क्या होता है, React बोलते हैं तुमसे, ध्यान से सुनना, एक फीचर बता रहा हूँ React का। React अभी मैंने स्टार्ट नहीं किया, व्हाट इज React, बस मैं अभी तुम्हें मैंने बताया ही नहीं React क्या। ये तो कहानी किसकी चल रही है, ये कहानी प्रीवियस की चल रही है ना, 2013 से पहले की, जहां पे तुम्हारा क्या हो रहा था, बताओ बताओ बताओ, जहां पे तुम्हारा क्या हो रहा था, ये एरर आ रहे थे सारे H T M L, J S, C S S में सारा तुम्हारा चीजें लिखी हुई है ना, डिक्लेयर इंपेरेटिव अप्रोच है जहाँ पे तुम ये सारी चीजें कर रहे हो, है ना, हर चीज एकदम बेसिक से, ये समझ लो हर चीज तुम एकदम बेसिक से इंप्लीमेंट कर रहे हो कि तुम डिव से एलिमेंट ले रहे हो, सारी चीजें कर रहे हो, उसमें अपेंड कर रहे हो, बहुत सारी चीजें कर रहे हो, है ना, पूरा एकदम डोम को हिलाना पड़ रहा है तुम्हें, मतलब हाँ हिलाना पड़ रहा है डोम को, है ना, ठीक है। तो तुम सारी चीजें देख सकते हो कि हाँ ठीक है, मुझे समझ में आ रही है इंपेरेटिव अप्रोच क्या होती है। लेकिन React क्या बोलता है, व्हाट, माउस से लिख लेता हूँ, गंदा लिख रहा हूँ बट ठीक है। React बोलता है तुम्हारा व्हाट, व्हाट का मतलब समझते हो, बताओ। React बोलता है बताओ भाई साहब क्या तुम्हें इंप्लीमेंट करना है मुझे बता दो, मैं ना ये जो तुम इतनी सारी चीजें इतनी भसूड़ी कर रहे हो, है ना, जो इतनी चीजें कर रहे हो, ये मैं खुद कर लूंगा, तुम्हें ये सब करने की जरूरत नहीं है, मैं अंदर ही अंदर ये सारी चीज कर लूंगा, तुम मुझे बताओ तुम्हें क्या चाहिए। अच्छा तुम्हें एक एच वन चाहिए जिसके अंदर ये कंटेंट चाहिए, दे दो। कैसे दे दोगे अभी मैं बताऊंगा ना, वो देखेंगे ना सारी चीजें बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं React, है ना, ऐसी थोड़ी हवा में देख सारी चीजें देखेंगे कैसे इसमें डिक्लेरेटिव। देखो इंपेरेटिव तो तुमने देख लिया ना, जीएस का इतना कोड लिख लिया ना, इंपेरेटिव तुमने देख लिया, प्रोजेक्ट इतने सारे बना लिए कि हाँ तुम कैसे डिप कर रहे हो तो अपेंड कर रहे हो। तो देखो अब मैंने जैसे बोला ना तुमने देख ली, तो तुरंत तुम्हारे माइंड में अगर तुमने देख रखी होंगी रियल में वीडियो देख रखी होंगी, और जिन्होंने देख रखी है ना वो पहले कमेंट कर दो एकदम कमेंट बॉक्स में कि हाँ यार तुमने सही बोला कि हमने देख रखी है और याद आ गया, नहीं देख रखी तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। लेकिन कभी ना कभी काम तो किया होगा ये सारी चीज़ें, तो तुम्हें पता होगा। React क्या बोलता है, वॉट, है ना, मुझे बताओ कि एक्चुअली में इंप्लीमेंट क्या करना है। तो तुम React को बताओगे, React तुम्हारे लिए वो काम कर देगा ना, React तुम्हारे लिए वो काम कर देगा, इसको बोलते हैं डिक्लेरेटिव। ये सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें क्या होंगी, यहाँ React क्या करेगा, इम्प्लिसिटली खुद से करेगा। यहाँ पे तुम क्या कर रहे हो, एक्सप्लिसिटली सारी चीज़ें खुद से एक एक चीज़ लिखनी पड़ रही है, ठीक है। ये होती है हमारी इंपेरेटिव, ये होती है हमारी डिक्लेरेटिव। डिक्लेरेटिव में अगेन बता रहा हूँ, इंपेरेटिव में क्या होता है, तुम सारी चीज़ें बेसिक से लिखते हो, लेकिन और हाउ है ना, इसमें हाउ का यूज़ है कि how you implement that particular thing. तो तुम एकदम सारी चीज़ें लिखते हो कि हाँ ये करूँगा मैं, ये सेलेक्ट करूँगा, फिर उसका अंदर इनर एच टी एम एल करूँगा, फिर ये अपेंड कर दूंगा, ये सारी चीज़ें। डिक्लेरेटिव में क्या बोलता, टेंशन वाली कोई बातचीत नहीं है, मुझे बताओ क्या इंप्लीमेंट करना है, मैं करके दे दूंगा, इम्प्लिसिटली अंदर अंदर ये सारे काम कर लूँगा, तुम्हें इसकी टेंशन नहीं लेनी, ठीक है, ठीक है जी। ये बोलता है तुम्हारा React, ठीक है। तो तुमने देखा डिक्लेरेटिव से इंपेरेटिव में तुम ये सारी चीज़ देख रही, तो कोड बेस हैवी नहीं होगा, होगा, और जब बहुत सारा होगा तो उसको मेंटेन करना डिफिकल्ट है ना, अपडेट डिफिकल्ट है। अपडेट का मतलब क्या है, अपडेट मैं अगर यहाँ पे बोलूँ तुमसे, अगर रेंडर, अभी आगे तुम्हारा एक रेंडर वर्ड आएगा, ठीक है। रेंडर मतलब तुम्हें उसको यूआई पे पेंट कराना है। पेंट कराने का मतलब क्या है, देखो सारी चीजें सही सेम ही होंगी ना, पेंट कराना है, रेंडर, पेंट कराने का मतलब क्या होता है बताओ, एक एक वर्ड और है माउंट कराना है, है ना। पहले आते हैं रेंडर पे। रेंडर का मतलब क्या होता है, तुम्हें उसको यूआई पे दिखाना है, यूआई पे अपडेट करना है। पेंट का मतलब जब पहली बार तुम्हारी फाइल लोड होती है, ध्यान से सुनना तो, जब तुम्हारी पहली बार फाइल लोड होती है तो वो पेंट होती है ना, पेंट होती है, पिक्सल्स वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें होती है, वो पेंट होती है पूरा तुम्हारा यूआई पे, सही है, ठीक है जी। तो उसको अपडेट कराना डिफिकल्ट था ना, क्योंकि इतना सारा चीज़ हो रहा है, इतना हैवी कोड हो गया, तो अपडेट डिफिकल्ट था। और ये सारी चीज़ें भी होती थी, कोई तुम लाइक करते थे <coughs> तो हैवी हो रही थी, बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन हैवी हो रही थी, तो उसको मतलब समझ रहे हो ना, परफॉर्मेंस में टोटली इम्पैक्ट पड़ रहा था। तुम देख सकते हो, ऊपर से रिलेट कर सकते हो कि हाँ परफॉर्मेंस ऑब्वियसली इसको क्या करेगी, इंपैक्ट होगा, है ना, परफॉर्मेंस में। डेटा सिंक वाली तुमने देख ली कि हाँ यूआई लेयर पे ये सारी चीज़ हो रही है, इंपेरेटिव, ये, ये तुमने देख लिया ना, ये सारी दिक्कत थी, है ना, ठीक है। अच्छा, फिर आती है हमारे पास React, ठीक है, व्हाट इज़ React. तो 2013 में ये चीज़ लॉन्च हुई, ऑब्वियसली पहले बन रही होगी, है ना, 2013 में तो इसको रिलीज़ कर दिया था, है ना, ठीक है। अब देखो ये मैंने इतनी हिस्ट्री बताई तुम्हें, अब तुम्हें क्या करना है, अगर तुम्हारे अंदर क्यूरियोसिटी होगी तो, है ना दोस्त, तुम्हारे अंदर क्यूरियोसिटी होगी तो तुम्हें जाना है यहाँ पे, ठीक है, तुम्हें आना है यहाँ पे, वाई टी लिख लेता हूँ मैं, तुम्हें यहाँ लिखना है react documentary, ठीक है, ये चीज़ लिख लेनी है, react documentary. ये जो पहली वाली वीडियो आ रही एक घंटा अट्ठारह मिनट की है ना, एक घंटा अट्ठारह मिनट की, इसमें तुम्हें काफ़ी सारे इंसाइट्स देखने के लिए मिलेंगे। मजाक नहीं कर रहा हूँ, देखना मज़ा आएगा, मजाक नहीं कर रहा हूँ, देखना मज़ा आएगा। इसमें तुम्हें काफ़ी सारे अंदर की चीज़ें मिलेंगी कि हाँ यार कैसे कैसे हुई है ना, पूरी एकदम हिस्ट्री कि कैसे सबने ऐसे मजाक उड़ाया था React का इनिशियली, और कैसे फिर खान अकेडमी करके तुम एक चीज़ देखा होगा, है ना, उन्होंने पहले ही इसको यूज़ किया, वो सारी चीज़ें तुम देखोगे कि हाँ कैसे कैसे इसमें पूरी एकदम हिस्ट्री है अच्छे से, एक घंटा अट्ठारह मिनट की, इसको पढ़ना है ना, इसको पढ़ना। और एक और चीज़ बताता हूँ मैं, React का तुमने लोगो देखा होगा ना, React का लोगो देखा होगा। अभी मैं React पे आया नहीं, बस तुम्हें बताने लगे। देखो React का तुमने लोगो देखा है, तो इनिशियली React का नाम समथिंग बोल्ट करके था ना, समथिंग बोल्ट करके था। नट बोल्ट देखे तुमने, नट बोल्ट, नट बोल्ट है ना, वो वाला बोल्ट, ठीक है। तो देखो बीच में तुम लोगो देख सकते हो, ये बोल्ट सा दिख रहा है, बोल्ट सा दिख रहा है, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ये ये लोगो में ऐसा बोल्ट दिख रहा है, वही बोल्ट है ये ना, वही बोल्ट है। पढ़ना यार तुम इसके बारे में, तुम्हें काफी ये ये पढ़ना, कहाँ आ गया हूँ मैं, ओके हाँ, ये पढ़ना, काफ़ी सारे तुम्हें इंसाइट्स मिलेंगे ना, कौन जॉर्डन था, कौन डैन, मतलब बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी ना, बहुत सारी सेबेस्टियन, तुम्हें काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी, पढ़ना इसको अच्छे से समझ में आएंगी तुम्हें, है ना। और इन डेप्थ है ना, इन डेप्थ है चीज़, कैसे कैसे क्या हो रहा है ना, मज़ा आएगा। तो मैं अगेन बोल रहा हूँ, प्लीज़ पढ़ना इसको, अच्छा लगेगा तुम्हें पढ़ के कि हाँ यार कुछ तो तमीज़ का पढ़ा है, ठीक है। ऐसे करके काफ़ी सारी है नोड जेएस की, मज़ा आएगा तुम्हें पढ़ के। एक्चुअली हुआ कैसे, तो मैं भी यहीं से पढ़ता हूँ यार, है ना, कि क्या कैसे, तुम्हें मज़ा आएगा पढ़ने के, ठीक है। अब आते हैं 2013 में हो गया मामला पानी सेट एकदम। अब आते हैं व्हाट इज React, है ना, ठीक है। अब मैंने तुम्हें प्रॉब्लम बता रखी है सारी, है ना, वाई वाई अभी देखो ये why react का मैंने बोला था कि क्यों React है ना। अब तुम्हें मैंने प्रॉब्लम बता दी why react का, आई थिंक सो मैंने तुम्हें आंसर नहीं किया है। जब मैं तुम्हें व्हाट इज React बताऊंगा और उसके फीचर्स बताऊंगा तो तुम खुद समझ जाओगे, ओ दैट्स why React, ऐसा। सही है दोस्त, ठीक है। तो अब React क्या है, क्या है भाई React, बताओ क्या है React? एक ओपन सोर्स, ठीक है, फ्रंट एंड JavaScript लाइब्रेरी है, ठीक है, एक ओपन सोर्स JavaScript लाइब्रेरी है, ठीक है जी, ठीक है जी। अच्छा React फ्रेमवर्क है क्या? नहीं। अच्छा लाइब्रेरी क्यों है? लाइब्रेरी है तो है, फ्रेमवर्क क्यों नहीं है? अरे फ्रेमवर्क नहीं है तो नहीं है। अच्छा डिफरेंस क्या होता है लाइब्रेरी और फ्रेमवर्क में? बहुत बेसिक सा डिफरेंस होता है, मैं जस्ट तुम्हें एक चुटकी बजा के समझाता हूँ, ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, है ना। लाइब्रेरी और फ्रेमवर्क में क्या होता है, एक फ्रेमवर्क के अंदर, ध्यान से सुनना बहुत समझ में आ जाएगा, एक फ्रेमवर्क के, फ्रेमवर्क क्या होता है, एक फ्रेमवर्क के अंदर काफ़ी सारी लाइब्रेरीज होती हैं, समझ आ गया होगा अब। एक फ्रेमवर्क के अंदर काफ़ी सारी लाइब्रेरीज होती हैं, बट React क्या है, तुम्हारी एक इंडिपेंडेंट लाइब्रेरी है, सही है, ठीक है जी। ये वाली चीज़ समझ में आ गई कि नहीं आई? बस इतना सा हल्का सा, बहुत मतलब ये ये है कि बहुत शॉर्ट आंसर है, है ना, बहुत शॉर्ट आंसर है कि हाँ ठीक है, लाइब्रेरी मेरी क्या है, सब पार्ट ऑफ, है ना, सब ऐसे बोलते हैं ना, सब सब पार्ट करके होता है ना, उसका क्या फ्रेमवर्क है, ठीक है। और फ्रेमवर्क क्या होता है, फ्रेमवर्क क्या होता है, उसके अंदर मल्टीपल लाइब्रेरीज होती है, ऐसा समझ लो, बस इतनी सी चीज़ है ना, ठीक है। Open source front end JS library है, ठीक है, which is use to build complex यूआई, ठीक है, mainly which is use to build complex है ना, which is mainly use to building complex UI. अब यहाँ पे एक वर्ड आया कॉम्प्लेक्स। कॉम्प्लेक्स का मतलब बताओ, देखो तुम्हें खुद समझ में आ जाएगा यार। यहाँ पे तुम्हारा कोड चल रहा है ना, इतने सारे यूजर्स कर रहे हैं हैंडल, फेसबुक सारी चीज़ चल रही है, और J S, S T M L और ये सारी चीज़ें हो रही है ना, कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स होगा नहीं होगा, कॉम्प्लेक्स है। जब इसकी कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ी तभी तो मेरे किसका आया, किसका आया, React का वो हुआ ना, React की तुम्हारी इन्वेंशन हुई कि हाँ React जैसी कुछ चीज़ बनाते हैं जहाँ पे स्टेज मैनेजमेंट, state मैनेजमेंट अच्छे से हो सके ना, और तुम्हारा डोम अच्छे से मैनिपुलेट हो सके, ये सारी चीज़ के लिए तभी तो बनाया है ना। तो कॉम्प्लेक्स यूआई है, ये नहीं कि तुम्हें अगर टिक टैक टो बनाना है तो तुम भाई साहब React का इस्तेमाल करोगे, नहीं। क्यों? तुम्हें सेब खाना है तो चक्कू लाओ, चक्कू से काटो, नहीं सेब खाना है मैं तलवार से काटूंगा, कुछ भी है नहीं, ऐसा नहीं होता है ना। तुम्हें React का कहाँ यूज करना है, जहाँ पे तुम्हें लग रहा है भाई हाँ जेन्युइनली नीड है मुझे React की, काफी सारा इसमें कॉम्प्लेक्स होगा, काफी सारी state मैनेजमेंट होगी। अभी देखो मैं काफी सारी चीजें बोल रहा हूँ, कॉम्प्लेक्स तुम्हें समझ में आएगा, इसमें बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटी होगी, क्या कैसे हो रहा है। State मैनेजमेंट का थोड़ा थोड़ा सा तुम्हें थोड़ा सा इशू होगा, वो मैं तुम्हें बताऊंगा ना, state क्या होती है, उसको क्या मैनेजमेंट होती है, समझेंगे सारी चीज़ें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। अच्छा तुम एक चीज़ समझ सकते हो, डोम मैनिपुलेशन, जहाँ पे काफ़ी सारे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ गई तो उसमें काफ़ी सारे डोम मैनिपुलेट हो रहे हैं ना। डोम मैनिपुलेशन का मतलब हो रहा है कि एक जगह मैंने क्लिक किया तो काफ़ी जगह वो चीज़ मैनिपुलेट हो रही है ना, काफ़ी जगह वो चीज़ रिफ्लेक्ट हो रही है। तो वो सारी चीज़ें, जैसे कि तुमने टिक टैक टो बनाया, बटन पे क्लिक कर दिया, अंडा क्रॉस काटा, यही तो यही तो हो रहा है, और क्या हो रहा है उसमें। इसके लिए तुम React थोड़ी बनाओगे। React किस लिए यार? React बड़े कामों के लिए, कॉम्प्लेक्स कामों के लिए, छोटे मोटे कामों के लिए थोड़ी है। सही है जी, सही। ऑल्दो हम ये, इसका मतलब ये है कि मैं टिक टैक टो नहीं बनाऊंगा, नहीं बनाएंगे यार, उससे क्या होगा, हमारी प्रैक्टिस होगी, उससे क्या होगा, React के ऊपर तुम्हारी प्रैक्टिस होगी, ठीक है। हाँ तो ये चीज़ हुई, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई है मुझे। मैंने क्या बोला, बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स यूआई, ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गया। अच्छा ठीक है निशांत भाई, आपने लिखा व्हाट इज React, क्या है, कुछ नहीं, एक फ्रंट एंड की लाइब्रेरी है ना, फ्रंट एंड js library है, और ये js फ्रंट एंड लाइब्रेरी आगे पीछे कर लेना है इसे, which is use to building complex UI, ठीक है जी। आगे बताओ <laughs> अब आगे मैं तुम्हें बताऊं, ठीक है, व्हाट इज React हो गया, ये ये सारी चीज़ हो गई, कॉम्प्लेक्स तुमने यूआई क्रिएट कर लिया, ठीक है। अब तुम इसके कुछ फीचर्स देखना, उन फीचर्स से तुम डिस्क्राइब करोगे, मतलब उन फीचर्स से तुम सोल्व करोगे ये सारी प्रॉब्लम्स को, ठीक है। ठीक है, मैं तुम्हें फीचर्स बताता हूँ ना, तो उसमें तुम्हें फीचर्स बताता हूँ। तो पहला फीचर ये है कि तुम्हें React क्या, अब एक एस पी ए वर्ल्ड भी होता है ना, पहले एस पी ए समझा देता हूँ। एस पी ए क्या होता है, सिंगल, चलो पहले एस पी ए को समझाते हैं ना, एस पी ए को समझाते हैं, फीचर्स बाद में समझाएंगे। S P A, S P A क्या होता है दोस्त, सिंगल पेज एप्लीकेशन, ठीक है। सिंगल पेज एप्लीकेशन क्या होता है, बताओ सिंगल पेज एप्लीकेशन क्या होता है? जैसे कि मेरा ना ये वो है, एक वेब पेज है, ध्यान से सुनना, एक मेरा वेब पेज है, ठीक है, एक वेब पेज है और मैं इसको S T M L C S में लिख रहा हूँ समथिंग समथिंग ऐसा कुछ है ना। यहाँ पे मेरा लोगो है, यहाँ पे मेरा होम लिखा है, अबाउट लिखा है, है ना, कॉन्टैक्ट अस लिखा है करके कुछ लिखा है, और यहाँ पे ये चीज़ है ना। तुम्हें अगर इसको होम पे क्लिक करना है, ध्यान से सुना, ध्यान से सुना, ध्यान से सुना, तो होम पे क्लिक करना तो ये चीज़ दिख रही है, लेकिन जैसे तुम अबाउट पे क्लिक करोगे तो ये तुम्हें डिफरेंट पेज पे लेके जाएगा ना, तुम्हें तो डिफरेंट पेज पे लेके जाएगा, डिफरेंट पेज पे लेके जाएगा जहाँ पे अबाउट के बारे में तुम्हारी इन्फॉर्मेशन होगी। कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करोगे, कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करोगे तो तुम्हें डिफरेंट पेज पे लेके जाएगा, है ना। और इनके लिए तुम क्या करोगे, अलग-अलग H T M L file create करोगे। हाँ, contact index dot H T M L ये होगी, एक about about us dot H T M L है ना, about us contact us dot H T M L, ऐसे करके तो तुम फाइलें देख रहे हो, ठीक है, ये ऐसे ऐसे है। लेकिन हमारा एस पी ए क्या होती है, सिंगल पेज एप्लीकेशन, मतलब ये सारी चीज़ें उसमें होंगी, है ना, ये सारी चीज़ें होंगी, ध्यान से सुनना, ये सारी चीज़ें होंगी, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, पूरी होगी, लेकिन सिंगल पेज होगी। मतलब मैं सिर्फ फाइल एक ही क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। H T M L file मेरी सिर्फ एक ही होगी मेरे दोस्त, H T M L file मेरी सिर्फ एक ही होगी। यहाँ पे देखो multiple H T M L file है, लेकिन वहाँ पे तुम बोलोगे यहाँ पे तो, अभी मैं समझा रहा हूँ ना, यहाँ पे सिर्फ एक ही एच टी एम एल फाइल होगी, ठीक है, एक ही एच टी एम एल फाइल होगी जिसके अंदर ये सारी चीज़ें रेंडर हो रही होंगी, है ना, ये सारी चीज़ें रेंडर हो रही होंगी। तुम्हारा होम भी हो रहा होगा, अबाउट भी हो रहा होगा, बट यहाँ पे क्या हो रही होगी, ध्यान से सुनना, यहाँ पे क्या हो रही होगी, कंडीशनल रेंडरिंग हो रही होगी, समथिंग कुछ कंडीशनल रेंडरिंग भी होता है ना, ठीक है। अभी मैं फीचर्स बताऊंगा, उसमें आएंगी तुम्हारी कंडीशनल रेंडरिंग। यहाँ पे क्या हो रहा होगा, और तुम्हारी डिमांड के हिसाब से चीज़ें रेंडर हो रही होंगी। मतलब अगर तुम्हारा होम है, ध्यान से सुनना, अगर तुम्हारा होम पेज पे, तुम करंटली होम पेज पे हो, तुम्हें सिर्फ होम पेज की चीज़ें दिखाई जाएंगी, लेकिन अगर तुमने अबाउट पे क्लिक कर दिया तो होम पेज की और ये चीज़ तो हट जाएंगी, उस अबाउट पेज की जगह हट जाएगा, वो क्या रेंडर हो जाएगा, तुम्हारी ये वाली चीज़ रेंडर हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या है, सिंगल पेज एप्लीकेशन है, मल्टी पेज एप्लीकेशन नहीं है। इस बात पे फोकस कर लेना दोस्त, ये क्या है, तुम्हारी सिंगल पेज एप्लीकेशन है, मल्टी पेज एप्लीकेशन नहीं है, है ना। तुम्हें ऐसा प्रतीत होगा, है ना, ऐसा तुम्हें आभास होगा या भाव होगा, कुछ तो समथिंग ऐसा वर्ड होता है कि तुम ना डिफरेंट पेज पे स्विच कर रहे हो, तो मल्टी पेज है, नहीं, वो मेरे दोस्त सिंगल पेज ही है। तुम्हें फॉर एग्जांपल मैं अगर एग्जांपल दूं, फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल दूं, बहुत अच्छी बात है निशांत भाई, तुम्हारे जो फेसबुक है ना, फेसबुक के लिए मुझे लॉगिन वॉगिन तो नहीं करना पड़ेगा। फेसबुक पे यार आईडी थी लेकिन पता नहीं कब थी, ठीक है, ये चीज़ हो गई, मुझे मिल गया, मुझे देखो दिखाता हूँ, ध्यान से देखो, यहाँ इस पे इस, इस पे इस पे देखना, इस पे देखना, देखो मल्टी पेज है तो मल्टी पेज है तो मल्टी पेज पे क्या होगा, रिलोड होंगी चीज़ें ना, रिलोड होंगी। ध्यान से सुना, मल्टी पेज है तो चीज़ें रिलोड होंगी। समझ आ रही नहीं बात? समझ में नहीं आ रही, मैं बता ये तुम्हारी एक फाइल है, ये तुम्हारी दो फाइल है, तुम्हारी तीसरी फाइल है। तुम इस फाइल से इस फाइल पे जाओगे तो क्या होगा, चीज़ें रिलोड होंगे ना। इसको रिलोड करना पड़ेगा नहीं करना पड़ेगा? दोस्त ध्यान से सुनो, इसको रिलोड करना पड़ेगा कि नहीं पड़ना पड़ेगा? जब इसको हटाया तो न्यू फाइल आई है ना, न्यू फाइल को रिलोड करना पड़ेगा। लेकिन वहाँ पे क्या होती है, तुम्हारी React में एक ही एचटीएमएल फाइल होती है, जिसलिए होता है वो सिंगल पेज एप्लीकेशन। और कैसे होती है देखो, मैं नया अकाउंट बनाए पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे इस पे फोकस करना है ना, चरखे पे। हुआ रिलोड? हुआ कि नहीं हुआ रिलोड? नहीं हुआ, पूरा ऐसा सा आ गया ना, कुछ ऐसा सा आ गया। और तुम एक एग्जांपल ऐसा बोल सकते हैं, अब तुम बोलोगे यार इसके ऊपर तो तुमने ये एक ओवरले करा दिया होगा ना समथिंग। मैं अलग जाता हूँ, नेटफ्लिक्स पे जाता हूँ। ओ भाई गेट स्टार्टेड भाई, ओ भाई ओ भाई, मैं तुम्हें दिखा के रहूँगा। हम्म परफेक्टली मिल चुका है मुझे एक एग्जांपल है ना, ठीक है। देखो मैं लॉगिन पे क्रिएट करता हूँ, ये सारी चीज़ें आ रही हैं, मैं लॉगिन पे क्रिएट करता हूँ और ऊपर चरखे पे गौर करो, हुआ रिलोड, हुआ रिलोड, रिलोड नहीं हुआ, ये चीज़ रेंडर हो गई ना। ये देखो पूरी चीज़ हट गई, यहाँ पे पूरी चीज़ हट गई, ये चीज़ रेंडर होगी और ये चीज़ तुम देखोगे ये चीज़ सेम है, है ना। ये ये फुटर समथिंग है, फुटर सेम है, देख रहे हो फुटर सेम है, कंपोनेंट है। अब ये क्या बोल दिया इसने, कंपोनेंट है। रुको अभी अभी आता हूँ, अभी आता हूँ ना, अभी आता हूँ, ठीक है। तुम देख रहे हो ये चीज़ सेम है कि नहीं है, ये ये कोई रिलोड नहीं हो रही, सारी चीज़ सेम है। तो ये सिंगल पेज एप्लीकेशन है ना, सिंगल पेज एप्लीकेशन है तुम्हारी, सारी चीज़ें एकदम मस्त कर गई, ठीक है। और अभी तुम्हें इन डेप्थ एग्जाम्पल दूंगा मैं, तो उसकी टेंशन मत करो तुम, है ना। हल्का सा तुम्हें एग्जाम्पल मिल गया कि हाँ सिंगल पेज एप्लीकेशन है, न्यू फाइल नहीं आ रही, वही फाइल है, एक ही फाइल है, बस तुम्हारी कंडीशन के अकॉर्डिंग चीज़ें रेंडर हो रही हैं। इसको हटा लिया जाएगा, जो तुम्हें चाहिए वो तुम्हें दिखा दिया जाएगा, सिंपल सी चीज़ है। समझ में आई बात? समझ में आ गई बात। आगे बताओ निशान भाई, आगे बताने थे एसपीए बता दे तुम्हें, सिंगल पेज एप्लीकेशन है, ठीक है, है ना। अब सिंगल पेज एप्लीकेशन मैंने बताई है तुम्हें, तो मुझे इसके फीचर्स बताता हूँ मैं तुम्हें, है ना, React के फीचर्स बताता हूँ। पहला है कंपोनेंट बेस्ड आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर की स्पेलिंग देख लेना तो गलत लग रही है मुझे और है भी, ठीक है। कंपोनेंट बेस्ड आर्किटेक्चर, ठीक है।
ठीक है, सारी चीज़ें क्या है? कंपोनेंट है। कंपोनेंट क्या है? कंपोनेंट कुछ नहीं है, जस्ट उसको फैंसी नाम दे दिया फंक्शन, मतलब कुछ नहीं है, फंक्शन ही है, जस्ट कंपोनेंट उसको ऐसा फैंसी नाम दे दिया कि हाँ वो एक कंपोनेंट है ना, कंपोनेंट है। है क्या वो at the end? At the end क्या है? एट द एंड वो फंक्शन ही है। कैसे है देखेंगे यार, टेंशन मत लो, देखेंगे, ठीक है। ठीक है, ये चीज़ आगे समझ में। फीचर्स पढ़ा रहा था मैं तुम्हें, कंपोनेंट बेस्ड आर्किटेक्चर पहला फीचर ये हो गया। दूसरा फीचर क्या है? दूसरा फीचर क्या है? virtual DOM, ठीक है। अब काफ़ी सारे फीचर होंगे जैसे मैं तुम्हें बता के छोड़ दूंगा, है ना, उनको एक्सप्लेन कैसे करूंगा धीरे धीरे जैसे जैसे लेक्चर में जाएंगे वो एक्सप्लेन होते जाएंगे, है ना। virtual DOM, virtual DOM क्या होता है? कुछ नहीं होता, रियल डोम की कॉपी होती है। अभी रियल डोम क्या होता है? जो तुम्हारा एचटीएमएल का डोम होता है वही होता है रियल डोम, बस समझ में आ गया। तो मैं अभी तुम्हें समझाऊंगा, अभी तुम्हें समझ में आएगा नहीं कि ये निशांत भाई क्या कहना चाह रहे हैं ना। One of the main reason है, इसकी वजह से तुम्हारा React क्या है, फास्ट है। इसकी वजह से तुम्हारा React क्या है, फास्ट है, ठीक है। virtual DOM की वजह से तुम्हारा React क्या है, फास्ट है। कैसे है मैं बताऊंगा। और एक चीज़ और, ये जो फंक्शन कंपोनेंट है, ये कंपोनेंट है ना, तो ये क्या है, फंक्शन क्या होता है? अच्छा फंक्शन क्या होता है बताओ, एक चीज़ बताना भूल गया था, ऑब्वियसली पता है तुम्हें, बताना भूला नहीं था, ऑब्वियसली तुम्हें वो चीज़ पता है ना, बस मुझे आपको रिमाइंड करानी है। फंक्शन क्या होता है? एक रीयूजेबल, एक रीयूजेबल पीस ऑफ कोड होता है, ठीक है, एक रीयूजेबल पीस ऑफ कोड होता है, मतलब तुम अकॉर्डिंग द नीड उसको यूज कर सकते हो, अगर तुम्हें मल्टीपल जगह पे चाहिए तो, ठीक है। अब ये देखो एग्जाम्पल तुरंत लो उसका तुम, है ना, एग्जाम्पल तुम उसका तुरंत लो। ये हुआ, मैं साइन अप पेज पे आया, ठीक है। अब देखो ये मत बोलना ये तो ऐसा हुआ होगा, ऐसा हुआ होगा, इसकी डिस्प्ले हाइड कर दी होगी और इसकी डिस्प्ले वो कर दी होगी, ऐसा नहीं है। तो ऊपर देखो तुम, ऊपर पूरा वो बदल रहा है, पाथ बदल रहा है, देख रहे हो तुम, ध्यान से देखो समझ में आएंगे, ऊपर पूरा पाथ बदल रहा है, देखो पाथ बदल रहा है और रिलोड भी नहीं हो रहा है ना, सिंगल पेज एप्लीकेशन है ये। देखो dynamic है, dynamic ऑब्वियसली यार React है तो dynamic होगी ना। ये देखो पाथ क्या है, डिफरेंट है, पाथ डिफरेंट है दोस्त, है ना। तो तुम इसको क्या बोल सकते हो, एक पेज मतलब मल्टीपल पेज तो बोल ही नहीं सकते, सिंगल पेज ही है। और देखो रिलोड भी नहीं हो रही। अब मैं तुम्हें कंपोनेंट बता रहा था, फंक्शन बेस है ना, ये तो क्लास समझ लो, बस कंपोनेंट समझ लो ना, कंपोनेंट समझ लो। कंपोनेंट क्या है कि मेरा रीयूजेबल पीस ऑफ कोड है जिसको तुम यूज कर सकते हो अगर तुम्हें मल्टीपल जगह पे उसकी नीड पड़ रही है तो। ये तुम देख रहे हो, ये नीचे जो चीज़ लिखी है, ये जो नीचे चीज़ लिखी है, ये यहाँ भी तुम्हें दिख पा रही है, ये तुम्हें यहाँ भी दिख पा रही है, ठीक है। अगर इसको खोलोगे, है ना, ये तुम्हें इतना पार्ट देख लो, गेट द ऐप, यहाँ से लेके यहाँ तक तुम्हें यहाँ भी दिख पा रहा है और इतना पार्ट भी दिख पा रहा है। तो ये क्या है, ये एक फंक्शन ही है, उस फंक्शन के अंदर ये सारी चीज़ें लिख रखी है। यार फंक्शन के अंदर मैं ये कैसे लिख सकता हूँ सारी चीज़ें, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे दोस्त, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे ना, नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, तो उसकी टेंशन मत लो। मैंने तुम्हें बता दिया एक रीयूजेबल पीस ऑफ कोड है कि तुमने देखा कि हाँ अगर मुझे मल्टीपल जगह पे चाहिए होगा तो मैं यूज़ कर सकता हूँ। virtual DOM जिसकी वजह से React फास्ट है, एक्चुअली होता क्या आगे देखेंगे ना, आगे देखेंगे। जे एस एक्स, जे एस एक्स क्या होती है? JavaScript एक्सएमएल है ना, जावास्क्रिप्ट एक्सएमएल या फिर एचटीएमएल लाइक सिंटैक्स, है ना, या फिर H not HTML, HTML like syntax, है ना, ठीक है, इसको भी दिखाऊँगा। बेसिकली क्या होगा कि जावास्क्रिप्ट के अंदर तुम एचटीएमएल लिख सकते हो, ये इसका मतलब है। एक जावास्क्रिप्ट फाइल के अंदर, एक डॉट जेएस फाइल के अंदर तुम एचटीएमएल लिख सकते हो, ऐसा समझ लो, है ना। जे एस एक्स वो, वो चीज़ होती है ना, जावास्क्रिप्ट एक्सएमएल, है ना, जे एस एक्स सिंटैक्स, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ है कंडीशनल रेंडरिंग। अब तो इसमें फीचर कितने भी ऐड कर लो यार तुम, कंडीशनल रेंडरिंग मतलब तुम्हारी कंडीशन के बेस पे चीज़ें रेंडर हो रही होंगी, है ना। कंडीशन रेंडरिंग क्या होती है कि मेरी कंडीशन है यहाँ पे आलू दिखाओ तो तुम्हें टमाटर थोड़ी दिखा दिया जाएगा, आलू दिखाया जाएगा ना। तो मतलब ये है थोड़ी, मैं बहुत एकदम लेम सा एग्जांपल ले रहा हूँ, बट हाँ कंडीशनल रेंडरिंग क्या हो रही है, कंडीशन जो भी है उसके बेस पे तुम्हारी सामने वो चीज़ें प्रकट हो रही हैं, ठीक है जी, ठीक है जी। दूसरी चीज़ क्या है, यूनी। अभी देखो तुम्हारे माइंड में क्वेश्चन आ रहे होंगे यार ये क्या बोल रहा है, कैसे मैं मान कैसे लूँ, प्रूफ दिखाओ हर चीज़ के। निशान भाई तुम हर चीज़ का प्रूफ दिखा दो, मैंने कहा मैं तुम्हें प्रूफ दिखा दूँगा, फिर तुम्हारे वहाँ से दस क्वेश्चन आ जाएँगे। तो मैं क्या कह रहा हूँ, थोड़ा बन के चलो मेरे साथ, है ना, थोड़ा बन के और कुछ चीज़ों को एज्यूम करके चलो कि हाँ निशांत भाई बोल रहे तो बताएँगे आगे, है ना, दिक्कत वाली बात नहीं, सारी एक एक चीज़ अच्छे से लिख के समझाऊँगा, टेंशन नहीं लेनी, बस हाँ मैं बता रहा हूँ, तुम उनको लिख लो अपनी कॉपी में, और जब मैं आगे पढ़ाऊंगा ना तुम देखोगे हाँ टिक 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 कर लेना कि हाँ ये चीज़ पढ़ा दी, ये चीज़ पढ़ा दी, है ना। यूनी डायरेक्शनल, स्पेलिंग क्या है डायरेक्शनल की, है ना, यूनी डायरेक्शनल डेटा फ्लो। अब ये क्या है uni directional data flow, basically तुम्हारा डेटा हमेशा पेरेंट से चिल्ड्रन की तरफ पास हो रहा होगा, फ्लो हो रहा होगा डेटा, ठीक है, ये चीज़ है। अब देखो तुम्हें ये चीज़ भी समझ में नहीं आएगी ये क्या बोल दिया, बट हाँ मैं लिख रहा हूँ तुम्हारे सामने, जिससे कि तुम जब फ्यूचर में पढ़ोगे इस चीज़ को, है ना, मैं पढ़ाऊंगा ऑब्वियसली, तुम्हें पता रहेगा हाँ ये इसके एडवांटेज क्या होंगे, वो तभी दिखाऊंगा ना, इसके एडवांटेज क्या होंगे। यार ये सारे जो चीज़ लिखे ना, कंडीशनल रेंडरिंग, यूनिडायरेक्शनल, ये एक्सएमएल, ये तो एनहेंस करती है ना, जो मेन मेन चीज़ है वो मेन मेन चीज़ है तुम्हारी virtual DOM, मेन जो चीज़ है जिसकी वजह से React फास्ट है यार, वो तुम्हारी है virtual DOM, ठीक है। और React एक चीज़ और देता है, state मैनेजमेंट, है ना, state मैनेजमेंट, जिसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ आती है, कॉन्टेक्स्ट एपीआई, है ना, और फिर तुम्हारी आता है redux toolkit, रिडक्स, काफ़ी सारी चीज़ें हैं ना जिससे कि तुम state मैनेज कर सकते हो चीज़ों की, जहाँ पे मल्टीपल तुम्हारा कॉम्प्लेक्स डेटा हो रहा है, state मैनेज कर सकते हो, ठीक है, ठीक है जी। अब तुम्हें एक चीज़ और बता देता हूँ, है ना? और तो आगे बढ़ेंगे। कंपोनेंट के अंदर दो चीज़ें होती हैं, props और state, ठीक है, जिसके थ्रू कंपोनेंट जिंदा रहता है, मतलब dynamic रहता है। अगर प्रॉप और state नहीं है, कंपोनेंट नहीं है। अगर कंपोनेंट नहीं है तो React का क्या काम मेरे दोस्त, है ना? क्योंकि कंपोनेंट ही React है, ये समझ लो, है ना, कंपोनेंट के ऊपर ही चल रहा है React, ठीक है, ये चीज़ है। अगर props और state नहीं है, अब निशांत भाई ने state क्या लिखा है ना और props क्या लिखा, कुछ तो लिखा है, बताया नहीं है, बट हाँ मैं मान लेता हूँ, रट्टा मान लेता हूँ अभी के लिए, समझ लो ना, रट लेता हूँ कि हाँ कुछ तो बोला है, बताएंगे। Props state के बिना कंपोनेंट नहीं है और कंपोनेंट के बिना तो ऑब्वियसली React एग्जिस्ट ही नहीं करता, ऐसा समझो, सही है। तो इन सारे फीचरों ने क्या मिलके सोल्व करी, तुम्हारी ये सारी प्रॉब्लम सोल्व करी। और जहाँ पे मैंने बोला तुम्हें डिक्लेरेटिव अप्रोच, डिक्लेरेटिव अप्रोच किसने सोल्व करी, ये तुम्हारी जो जे एस है सोल्व नहीं करी, मतलब अप्लाई किसने करी, इसको इंप्लीमेंट किसने करवाया, जे एस एक्स, है ना। देखेंगे सारी चीज़ें, देखेंगे सारी चीज़ समझ में आएंगी यार तुम्हें, ठीक है। तो पूरी जब डिक्लेरेटिव अप्रोच पे आ गया तो ये सारी चीज़ें ऑब्वियसली सोल्व होगी, है ना। ये बेसिकली ये इंपेरेटिव अप्रोच ही है ना, ये थोड़ी दिक्कत दे रही थी, है ना, कोड बेस को तुम्हारा हैवी बना रही थी। यहाँ पे कोड बेस थोड़ा तुम्हारा हल्का हो जाएगा ना, थोड़ी सांस ले पाएगा, ठीक है। डेवलपर के लिए भी ज़्यादा आफत नहीं आएगी, तो सारी मज़ेदार चीज़ें हो रही होंगी। तो तुम्हारी ये इतना मैंने लिखा, इसको थोड़ा पढ़ लो, चीज़ें समझ में आ जाएंगी, है ना, चीज़ें समझ में आ जाएंगी। कितने मिनट हो गए हैं, I think so चालीस, चौवालीस, पैंतालीस मिनट हो गए हैं। बढ़िया जी बड़े, ये चीज़ हमें समझ में आ गई है ना। अब मैं तुम्हें लेके चलता हूँ, थोड़ा एडवांस सिखा दूँ या एडवांस नेक्स्ट लेक्चर में सीखें, इतना पचा लो, नेक्स्ट लेक्चर में सीख लेंगे एडवांस है दोस्त, मतलब एडवांस इन द सेंस जहाँ से एकदम स्टार्टिंग करते हैं। तो तुम इतना सीखो, है ना दोस्त, पहले इतना करो, ये जो मैंने बोला है ना इसको थोड़ा सा देखो, और जो तुम्हारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें मैं बताता हूँ क्या, एकदम बेसिक से लेंगे दोस्त, है ना, बेसिक से लेंगे, फिर ऐप क्रिएट करेंगे, है ना, डिफरेंस देखेंगे दोनों चीज़ में, तो काफ़ी एकदम मस्त मस्त लेक्चर होने वाले हैं जिसको तुम्हें देखना है अच्छे से। अभी इनफ है इतना मेरे हिसाब से, है ना। थोड़ा सा ये थ्योरेटिकल लेक्चर है, ऑब्वियसली थ्योरेटिकल लेक्चर होगा, लेकिन तुम्हें अगर इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकल बनाना है, ध्यान से सुनना, तुम्हें अगर इसमें थोड़ा सा इंटरेस्ट डालना है ना, थोड़ा सा वो बोलते हैं ना स्वाद एकदम अच्छे से करनी चीज़ें, तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, तुम्हें दो चीज़ करनी पड़ेंगी मेरी सहायता के लिए। पहला तुम्हें ये react documentary देखनी पड़ेगी, है ना, और दूसरी चीज़ है ये जो मैंने बोला, ये तो बोला नहीं है, हाँ ये बोल्ट वोल्ट, यही चीज़ है, react documentary देखनी पड़ेगी। और जी और कहाँ है इंपेरेटिव अप्रोच, डिक्लेरेटिव एक बार समझ लेना, है ना, और React ओपन सोर्स है इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना, हाँ क्या है फीचर्स देख लेना, है ना। ऑल तो तुम्हें हल्का सा आइडिया, अगर तुम पहली बार देख रहे हो ना तो तुम्हें समझ में नहीं आएगा ये क्या है क्या लिखा है, है ना। लेकिन अगर तुम इसको दूसरी बार देख रहे हो, मतलब दूसरी बार मल्टीपल टाइम्स तुमने पढ़ रखी है React देख रखी है ना, रिवीजन करना चाह रहे हो, तो तुम्हारे ना तुम्हें नई नॉलेज जरूर मिलेगी, पक्की बात है। देखो ऐसा भी होता है कि कोई भी चीज़ हमें आती है लेकिन हम उसका क्या चाहते हैं, रिवीजन चाहते हैं ना, एक बार नॉलेज चेक करना चाहते हैं, या फिर हम नॉलेज को अपडेट करना चाहते हैं। मुझे पता है लेकिन क्या पता मेरी नॉलेज अपडेट हो रही है, ऐसा समथिंग कोई ना कोई चाहता है, सही है, इंक्लूडिंग मी, मैं भी वो चीज़ करता हूँ, मुझे चीज़ आती है लेकिन मैं क्या करता हूँ, मैं नॉलेज अपडेट करता हूँ, ब्लॉग्स पढ़ता हूँ, वीडियोस देखता हूँ, सारी चीज़ें वही जो तुम करते हो वो भी मैं ही करता हूँ, सही है। तो उससे नॉलेज अपडेट होती है।
तो अगर कोई देख रहा है तो उसको और अच्छे से समझ में आया होगा ना, उसको और कुछ चीज़ ऐसे मिली हो पढ़ने के लिए, तो वो यार कमेंट में लिखे कि हाँ यार ये मैंने नई चीज़ सीखी, या फिर ये चीज़ तुमने गलत बोली थी, इसको सही ये चीज़ है, तो दोनों चीज़ कर सकते हैं ना, मैं कहीं गलत हो सकता हूँ, पक्की बात है हो सकता हूँ, उसको वो सही कर दे और जी दूसरों की भी हेल्प होगी, दूसरों की भी नॉलेज इंक्रीज होगी, काफ़ी नया सीखने के लिए मिलेगा, ठीक है। इस लेक्चर में यार इतना ही रखते हैं हमने, है ना, कि हाँ क्या है कैसे है, पूरा एकदम हमने इसको बेसिक से अच्छे से देखा कि कैसे कैसे चीज़ें हो रही है ना, क्या क्या हो रही है। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम एकदम बेसिक से सीखेंगे, ठीक है, कि हाँ कैसे है। फिर हम React दो दो चीज़ें होती हैं तुम्हारे पास, एक तो कोर जो तुम्हें React प्रोवाइड करता है कि तुम N P X create React app करके समथिंग कुछ कर लो। दूसरी चीज़ क्या होती है मैं बताता हूँ, दूसरी चीज़ होती है हमारे पास बंडलर्स आते हैं, बंडलर्स आते हैं ना, बंडलर्स क्या होते हैं जो कि तुम्हें बंडल करके देते हैं ना, दो चीज़ें समझ में आएंगी तुम्हें, सारी चीज़ समझ में आएंगी, जैसे कि वीट हो गया, पार्सल हो गया, वेब पैक हो गया ना, ये तुम्हें मिलते हैं और इनसे तुम क्या कर सकते हो, इनसे भी तुम React ऐप बना सकते हो, है ना, React ऐप बना सकते हो, ठीक है दोस्त, React ऐप बना सकते हो। और उनमें दोनों में फ़र्क क्या होता है, क्या यूज़ करना चाहिए, क्या मोर इफिशिएंट होगा, तो काफ़ी सारी चीज़ें होने वाली है यार, है ना, इन डेप्थ चीज़ें होने वाली हैं। फिर तुम्हारा एकदम बेस हो जाएगा ना, और उसमें डेटा फ्लो भी हम देख लेंगे, दो जो कि नेक्स्ट लेक्चर हमारा हैवी होगा ना दोस्त। ये मैंने तुम्हें हल्का हल्का समझा दिया, नेक्स्ट लेक्चर वो हैवी होगा, सही है, उसमें हम अच्छे से समझेंगे, एक डेढ़ घंटे का होगा, ज़्यादा का भी हो सकता है, सारी चीज़ें अच्छे से समझेंगे। ये मैं सोच रहा हूँ, ये मैंने मैंने बेस क्लियर किया ना, आज से ही ना करूँ, मैं करा सकता हूँ, करा सकता हूँ, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ इसको थ्योरेटिकल रख रहा है ना, तो पूरा थ्योरेटिकल रख लेते हैं, इतना ही पार्ट रहने देते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम अच्छे से समझेंगे ना, नेक्स्ट पार्ट में अच्छे से समझेंगे। लेकिन यार अगर तुम यहाँ तक पहुँच गए हो तुम यार कमेंट में लिखना है कि हाँ मैं यहाँ तक पहुँच गया हूँ समथिंग, और तुम्हें समझ में आया कि नहीं आया, पूरा अच्छे से लिखना है, क्योंकि मुझे भी पता लगेगा कि हाँ कितने लोग देख पा रहे हैं, यहाँ तक क्या है, क्या सीन है ना, मैं कैसा तुम्हें बता पा रहा हूँ, कैसा पढ़ा पा रहा हूँ, उससे मुझे फीडबैक मिलेगा, और फीडबैक मिलके मैं कुछ चीज़ों की इंप्रूव करूँगा, या फिर अगर अप्रिसिएशन मिलेगा तो मुझे खुशी होगी। इतना है और क्या है, इससे ज़्यादा थोड़ी होगा। फीडबैक का मतलब तो ही होता है कि तुम अच्छा पढ़ा रहे हो तो तुम्हें थोड़ा सा हंसी मतलब अच्छा लगेगा, गलत पढ़ा रहे हो तुम्हें यहाँ से कुछ सीख मिलेगी, यार निशांत भाई ये तुम सही नहीं करा, इसको थोड़ा सही करो। दो ही चीज़ होती है, सही है जी, सही है जी। और बस यार इतना ही है ना, इतना ही है। इसको तुम थोड़ा सा रिवीजन करना, मैं बोलूँगा तुम्हें इसको क्या है, why react है, क्यों React है, और तुम्हें इसका आंसर मिलेगा। क्योंकि यार जब तुम्हें ये रीज़न पता होता है ना किसी चीज़ का ना, तुम React पढ़ने आए हो, तुम्हें पता है रीज़न तुम React क्यों पढ़ने आए हो, क्योंकि इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, React चल रहा है। ऑल्दो नेक्स्ट जेएस इंप्रूव, मतलब नेक्स्ट जेएस आ रहा है, आ रहा है, है ना, लेकिन नेक्स्ट जेएस से पहले भी तुम्हें थोड़ा सा React की नॉलेज लेनी पड़ेगी, है ना, कि तुम्हें पता तो चले यार हम आए कहाँ से हैं, है ना, पता तो चले हम आए कहाँ से, React अब React कहाँ से आया तुम्हें वो भी पता लगाना पड़ेगा। तो मैं बोलूँगा यार ये देखो, है ना, अब देखो दिन में तुम इतनी जगह टाइम वेस्ट करते हो, ऑब्वियसली करते होंगे, हंड्रेड परसेंट करते होंगे, तो एक घंटा बचा के ये कर लो, ये देख लो, तो तुम्हें पता क्या तुम्हें। और अब मैं बताता हूँ, तुमने अपने दोस्त से पूछना कि React के लोगों के अंदर ये क्या है।
है ना, ये क्या है, इसको बता दे, नहीं पता होगा उसे, है ना। React की क्या हिस्ट्री है, क्या दिक्कत है, हंड्रेड परसेंट नहीं पता होगा। तुम पूछना, तुम टेस्ट मार के देखना है ना। तो तुम ना ऐसे करके थोड़ा सा अपना आपको मोटिवेशन भी मिलता है कि यार मुझे ये चीज़ पता है, उसको नहीं पता है, समथिंग ऐसा कुछ। ऑलवेज तुम्हारी नॉलेज ही इंक्रीज होती है ज़्यादा पढ़ने से ना, घटती तो है नहीं। सही है, सही है जी। और बस यार यही है, है ना, पढ़ना तुम अच्छा थोड़े से तुम्हें पता चलेगा, तुम्हें पता चल जाएगा कि हाँ कहाँ से मैं आ रहा हूँ और यहाँ जो निशांत भाई ने फीचर लिखे इनको कैसे इंप्लीमेंट होते हुए हम देखेंगे ना, कैसे काम कर रहे हैं अंडर the hood, सारी चीज़ें समझेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है। तो यार देखो बस इतना ही था, है ना, ये थ्योरेटिकल लेक्चर था सारा। एक बार मैं तुमसे अगेन बोलूँगा, इसको देखो जाके सर्च करके देखो थोड़ा सा, तुम्हें सेम ही चीज़ मिलेंगी और तुम्हें नॉलेज पक्की बात है। देखो जितना तुम ज्ञान ले लो उतना कम है। मैं भी कहीं से पढ़ के आ रहा हूँ, है ना, ठीक है, मैंने भी कितने व्लॉग्स पढ़े, सारी चीज़ पढ़े, मैंने तुम्हें लाके उसको कंसाइज वे में और जो भी मेरा एक्सपीरियंस है उसको तुम्हें परोसा है, ठीक है। तुम कहीं और जाके पढ़ोगे तुम्हें वहाँ से कुछ और नॉलेज मिलेगी, है ना, सच्ची बात है, पक्का कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज मिलेगी, तो समझो उस चीज़ को, ठीक है। लेकिन हाँ एक पॉइंट होता है कि हाँ this is enough knowledge, knowledge तो बढ़ाते हो, तो वो चीज़ तुम्हें कब महसूस होने लगेगी, जब तुम एक दो बार पढ़ लोगे ना, तुम्हें लगेगा यार रिपीटेड कंटेंट है, पर आता है मुझे, और कॉन्फिडेंस, जब तुम्हें कॉन्फिडेंस आ जाए जब तब छोड़ दो, सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। तो ये चीज़ है, ये करेंगे React में, फिर एडवांस बन जाएंगे, फिर एडवांस बनने के बाद नेक्स्ट जेएस देखेंगे, थोड़ा सोचेंगे उसका बाद में, है ना, ठीक है दोस्त, ठीक है जी। तो यार देखो इतना ही है, है ना, मज़ा आएगा तुम्हें पढ़ने में और मुझे पढ़ाने में, सारी चीज़ें एकदम मस्त मस्त होने वाली, काफ़ी यार क्रिएटिव चीज़ें करेंगे इसमें। तो यार बस इतना ही है ना, इतना ही है इस लेक्चर में। मैं अगेन बोल रहा हूँ थोड़ा सा पढ़ना जाके नेट पे कि क्या कैसे क्यों है, सही है, ठीक है जी। तो बस जी, है ना, आज के इस लेक्चर में इतना ही है। मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।